ये उड़द की दाल है, छिलके वाली है और इसको हम अच्छे से धुल करके साफ़ कर लेंगे। ये बहुत अच्छे से साफ़ हो हो जाएगा क्योंकि इसको हमने चार से पाँच घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। अब इसके बाद इसको हम रेसिपी बनाएँगे। फ्रेंड्स, कढ़ी तो आप लोगों ने बहुत खाया होगा, लेकिन उड़द की दाल की कढ़ी बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही टेस्टी होती है। तो इसी की रेसिपी मैं लेकर आई हूँ उड़द की दाल की कढ़ी। आप लोग ज़रूर देखें पूरा वीडियो। और देखिए हमने अच्छे से इसको साफ़ करके धुल लिया है और छिलका एक दो है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब इसके बाद इसको हम पीस लिए हैं, तो इसको पीस करके एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और आप लोगों का मैं स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पे और हमारे चैनल पे आप लोग बने रहिए। और इनको हम पूरा निकाल करके जो मैंने उड़द की दाल को पीसा है और इसको हम मतलब इसी में थोड़ा सा हम डाल देंगे दही। और दही डालने के बाद इसको अच्छे से फेंट लेंगे। तो लगातार चलाएँगे और लगातार चला करके इसको फेंट लेंगे। तो फेंटने का तरीका एक और है कि इस जो चम्मच है एक ही साइड घुमाना है, दो साइड नहीं, मतलब दोनों साइड नहीं घुमाना है। एक साइड घुमाने से ये अच्छे से फूलेंगे। इसकी जो पकौड़ियाँ होती हैं बहुत अच्छी फूलती हैं। आप लोग देख पा रहे हैं इसको हमने तैयार करके रख लिया है। अब फिर इसके बाद चलते हैं मसाला तैयार करने के लिए। तो मसालों को तैयार करने के लिए हमने लिया है हरा मिर्चा, सात आठ कलियाँ लहसुन के लिए हैं और अदरक के टुकड़े दो चार ले लिए हैं और प्याज ले लेंगे। एक बड़ा साइज़ का प्याज है, इसको हम काट के इसमें डाल देंगे और इसको हम पीस लेंगे। और पीस को इसको हम रख लेते हैं साइड में, इसको रख लिए हैं अभी। और इसका बैटर हम देख लेते हैं, जो उड़द की दाल है तो इसको भी हम फेंट करके और मतलब इसको हम पंद्रह मिनट के लिए से छोड़ दिए थे तो फूलने के लिए अच्छे से फूल जाए। तो मतलब पंद्रह मिनट के बाद अब हम आपको दिखा रहे हैं ये। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इसको हम थोड़ा सा चलाने के बाद इस बैटर को हम चेक कर लेंगे। तो एक कटोरी में पानी ले लेंगे और इस पानी में इस बैटर को डाल देंगे और ये जब तैरने लगे तो समझ लीजिए ये हमारा बैटर बढ़िया से तैयार हो गया है। यानी जो पकौड़ियाँ होंगी बहुत ही अच्छी बनेंगी, फूली फूली बनेंगी। अब इसके बाद इस बटर में हम डाल देंगे मरीच का पाउडर, यानी काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा तीखापन के लिए, हल्दी पाउडर है। और इसके बाद हम डाल देंगे थोड़े से आधे चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे इसमें गरम मसाला।
और इसके बाद इसमें डालेंगे धनिया पत्ती, बारीक काट करके इसमें डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इनको अच्छे से हम मिला लेंगे। अब ज़्यादा इनको फेंटेंगे नहीं, बस जो मसाले हैं इन मसालों को हम इस बैटर में अच्छे से मिला लेंगे। मतलब ये है क्योंकि बैटर हमारा एकदम बढ़िया से तैयार है, बस मिलाना ही है। अब इनको देखिए आप लोग अच्छे से हमने मिला लिया है। अब इसकी हम चलते हैं पकौड़ियाँ बनाने के लिए। और इधर एक कढ़ाई लेंगे और इसमें जब तेल गर्म हो जाएगा तो मतलब तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है और इसके बाद जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। और इसमें थोड़े से जो बैटर है उसको इसमें डालकर चेक करेंगे कि ये पकौड़ियाँ अच्छी बनेंगी कि नहीं, मतलब तेल गर्म है कि नहीं। तो आप लोग देख पा रहे हैं तुरंत ये तैरने लगा है तेल में, तो यानी तेल भी अच्छे से हमारा गर्म है। तभी डालें, क्योंकि अगर तेल गर्म नहीं रहेगा तब डालेंगे तो जो पकौड़ियाँ होंगी ना वो तेल सोख लेंगी और अच्छी नहीं बनेंगी। तो इसीलिए तेल को अच्छे से गर्म कर लेना, उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है। अब इसके बाद हम जो मतलब जो बैटर है उड़द की दाल का, उसकी पकौड़ियाँ छोटे छोटे हम बना लेंगे। बहुत ही अच्छा बनेगा, इस तरह बनाएँगे और फूली फूली बनेंगी। इसी तरह से अभी को हम पकौड़ियाँ काट मतलब बना करके इसमें डाल देंगे। अगर ज़्यादा तेल गरम रहेगा और गैस का फ्लेम मतलब हाई रहेगा तो पकौड़ियाँ जल जाएँगी और अंदर से सिकेंगी नहीं। तो इसी बात का ध्यान रखें और इन पकौड़ियों को मतलब चला लें अच्छे से, अलट पलट कर चलाते रहें और ये अच्छे से सिक जाएँगी। तो आप लोग देख पा रहे हैं पकौड़ियाँ हमारी अच्छे से सिक गई हैं, हमने अच्छे से सेक लिया है। अब इनको दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं। और देखिए सब तेल में तैर रहे हैं तो कढ़ाई नहीं पकड़ा हुआ है, तो यानी ये मतलब सिक गई है अंदर से। पकौड़ियाँ जब सिक जाती हैं तो ये तेल में तैरने लगती हैं। अब इनको दूसरे प्लेट में देखिए निकाल ले रहे हैं। अब इसके बाद चलते हैं, दूसरी कढ़ाई लेते हैं और इसमें डाल देंगे वही जो तेल हमने पकौड़ियों को तला था उसी में से थोड़ा सा तेल लेंगे और इस कढ़ाई में डाल देंगे। आप लोग उसी कढ़ाई में बनाना चाहे बना सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें डाल देंगे जीरा और डाल देंगे लाल मिर्च, सूखा लाल मिर्च डाल देंगे और इसके बाद तेज़पत्ता भी डाल देंगे और डाल देंगे इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी। कसूरी मेथी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। और इसके बाद जब ये सब तड़क जाएँगे तब इसमें हम डाल देंगे जो हमने मसालों को पीस के रखा हुआ था ना उसको, तो इसके पहले थोड़ा सा हींग भी हम डाल देंगे। हींग से अच्छा बहुत बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसके बाद जो हमने मसाले जो पीस के रखे हैं उसको डाल देंगे। और इन मसालों को अब हम लगातार चलाएँगे और अच्छे से भूनना है।
तो मसालों को हमने देखिए लगभग भून लिया है लगातार चला करके। और जब मसाले भून जाएँगे तब इसमें थोड़े से हम डाल देंगे मसाले और जो है जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर है ये, और थोड़े से ये हैं गरम मसाला है, तुरंत ही डाल दिए हैं। और थोड़ा से है लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर ऑप्शनल है, आप लोग डालना चाहें तो डालें। इसके बाद थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे क्योंकि वैसे ही नहीं भुनेंगे, वैसे भुनेंगे तो ये मसाले ना जल जाएँगे, इसीलिए हम थोड़ा सा पानी डाल करके भूनेंगे जिससे मसाले ना जलें। और इनको अच्छे से भूनने के बाद थोड़ा सा उसके बाद हम ढक देंगे। ढकने से ये होगा जो मसाले हैं ना तो अच्छे से पक जाएँगे। अब इसके बाद इधर हम तो मसाले हमारे पक रहे हैं, अब हम चलते हैं, बेसन ले लिए हैं और बेसन में जो दही है ना, इस दही को हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, में हम टमाटर वमाटर नहीं डालने वाले हैं, इसे दही से हम इसका कढ़ी बनाएँगे, बहुत ही अच्छा लगता है। तो दही को डाल करके बेसन में और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो देखिए अच्छे से फेंट लिए, इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, कोई गुठलियाँ ना रहें, इतना हमको फेंट लेना है। अब इधर हमने फेंट लिया है, अभी जो मसाले हैं ये भी पक गए हैं, तब इनको हम देख लेते हैं, चला लेंगे। तो मसाले देखिए अच्छे से हमारे पके हुए हैं। ढकने से जो ना मसाले पक जाते हैं अच्छे से, तो उसमें जो थोड़ी बहुत कमी रहती है भूनने में तो अच्छे से पक जाती है। और इसके बाद इन मसालों में अभी दही हम नहीं डाले हैं, दही वाला जो बेसन है वो नहीं डालेंगे, पहले थोड़ा सा पानी डाल देंगे। जो हमने जार में लगा हुआ था पानी ना, उस पानी को घोल करके इसमें डाल दिए हैं और डाल करके इसको हम मसालों को पका लेंगे। अब इसके बाद जो हमने बेसन का घोल तैयार किया था दही और बेसन का, उसको हम इसमें डाल देंगे। अब इनको हम इसमें मिला लेंगे। अब इसके बाद जितना ग्रेवी रखना हो, मतलब जितना कढ़ी बनाना हो कढ़ी के लिए जितना, तो जितना कढ़ी रखना हो उतना डाल देंगे पानी और इसके बाद ढक देंगे। और ढक देंगे, जब उबाल आ जाएगा तो देखिए आज उबाल आ गया है, तो यानी जो है ना कढ़ी अच्छे से पक गई है। अब जब पक गया है तो इसको हम चला लेंगे। वीडियो लंबी हो जा रही है इसीलिए हम थोड़ा जल्दी बता दे रहे हैं। अब इसके बाद जब मतलब कढ़ी जब पक जाए उसके बाद जो पकौड़ियाँ हैं उड़द की दाल की, इसमें हम डाल देंगे। अब इसके बाद हम पकाएँगे नहीं, क्योंकि अब पकाएँगे तो पकौड़ियाँ टाइट हो जाएँगी, मतलब सख्त हो जाएँगी। और अभी डाल करके जब फिर गैस को बंद कर देंगे, ढक देंगे। ढकने के दस मिनट बाद थोड़े से जब मतलब हल्के से ठंडे हो जाएँगे तब इसको खाने के लिए सबको दें। तो जो पकौड़ियाँ हैं ना बहुत ही फुली फुली हुई और एकदम नरम नरम रहेंगी। देखिए मैं ढक दिया, दस मिनट बाद ही इसका सर्व करेंगे। तो अब तक आप लोग हमारे वीडियो पे बने रहे, आप लोगों का धन्यवाद।